हेलो गई स्वागत है आपका एक और थ्री इन वन सूपर कमपैरिजन वीडियो में जहां आज में डीस एउ सूपरमैन वसेस एमसियो की कैप्टन मार्वल वसेस एमसियो की हैला के बीच एक कमपैरिजन करूँगा और एंड में अपने बेसिस में बताऊंगा कि कौन पाफुल हो सकता है इन तीनों में से वैल अगर आप हमारी चैनल में नई है या अभी भी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करें सो गाइस चलिए अब इस 3 in 1 सुपर कमपैजन वीडियो को अब और देरी ना करते हुए शुरू करते हैं सबसे पहले बात करते हैं डिटेक्टिव कॉमिक्स एक्स्टेंडेड यूनिवर्स के हीरो सुपर मैं के बारे में वेल मैं काल एल को सुपर मैं कम और एक पाउर हाउस कहना पसंद करता हूँ क्योंकि सुपर मैं बहुत पाफुल है कि वो कुछ भी कर दे क्योंकि उसकी स्ट्रेंथ लिमिटलेस है और maybe infinite यानिकी endless क्योंकि वो बच्पन में ही इस बस को पानी से निकाल चुका है या फिर इस oil drill वाले जगा पर इन heavy से heavy structures को lift करना उसकी superhuman strength शो होती है या वो Batman जैसे heavy armored suit में रहे character को अपने एक push यही कितनी दूर फेक सकता है तो पूरी strength लगा दे तो क्या होगा इसी के साथ वो fly करने की capability रखता है जो लोईस लेन को इस gun fire के पहले ही बचा लेता है या उसकी मा को खत्रे में देख, full sonic speed में fly करके आना और पल भर में zot को वहाँ से ले जाना या super speed में uncountable punches करना literally काफी fast था इसी के साथ वो world engine के gravitational pull को overpower करके वहाँ से fly कर गया जो next to impossible है लेकिन क्योंकि वो superman है तो वो सबसे super है या flash जो DCEU का भी सबसे fastest character है सूपर में अपने reflexes के मदद से उसे भी move होते हुए देख लेता है या उसके बराबर के speed में travel करता हुआ नजर आया है या बात करें उसकी durability की तो guys वो invulnerable ही है bullets, missiles, bomb जैसी चीजों से यानि कि ये चीजे उसका बाल भी बाका नहीं कर सकती और अगर तब भी कभी उसे kryptonite bullets या nuclear missile हिट करें तो वो sunlight के सामने आते ही हील हो जाएगा कुछी समय में जो उसका बहुत बड़ा advantage है या फिर उसके death के बाद भी उसकी body decompose ही नहीं हुई या बात करें उसके heat vision, extra vision, freeze breath, super hearing, fighting abilities की भी तो और जदा powerful हो जाता है यांते की जोट के इन warriors के सामने भी वो टिक गया जबकि ये काफी trained और experience थे जबकि सूपर मैन को अर्थ में कोई training तक नहीं मिली और Atlas वो General Jot का भी खेल खतम कर चुका है या Stepanulf तो उसके लिए एक मच्छर साबित हुआ जिसके हस्ते हस्ते ही सूपर मैन ने लगा दिये रस्ते दूसरी तरह बात करें Captain Marvel की तो वो एक human है प्लस उसमें क्री DNA है इसलिए उसकी physiology क्री species के बराबर है और क्योंकि उसे खुद स्टार फोर्स के कमांडर यान रोग ने ट्रेन किया है तो वो काफे fighting skills और abilities रखती है जब इना अपने photon blast से स्क्रॉल्स से fight कर चुकी थी या उसकी durability भी काफी strong है जो spaceship से गिर कर भी काफी उची height से studio में आकर गिरती है और तुरंथ कुछी पल में अपने पाउँ पर होती है या उसका fly करते हुए missiles के बीच से जाना और कोई बड़े injury या उसे थोड़ी बहुत भी खरोस तक नहीं आई या फिर यहां स्टार फोर्स से लड़ते हुए वो भी काफी hits जेल गई थी easily या थैनोस के पाउस्टोन की जोरदर पंच से हील हो गई कुछ टाइम में वहीं बात करे उसकी speed की तो वो अर्थ से space का distance कुछी seconds में पुरा कर लेती है या वो binary mode में आते ही अपने top speed पर होती है जो कुछी seconds में fly करते हुए missiles को destroy करके aircraft तक को खिलोनी की तरह तोड़कर रख दिया था उसने या outer space में बिना किसी major weakness या problem के fly करके skull ship के बराबर में fly कर चुकी है या टोनी स्टाक और nebula के benator को ढूंते हुए उसे lift करके Avengers facility में रख देना उसकी strength को भी show करता है या उसका super speed में fly करते हुए आना और Thanos की century ship को destroy करना clearly उसे बहुत powerful थाबित करने का एक बड़ा proof है इसी के साथ वो agility, enhanced reflexes, invulnerability, binary mode के दोरान या photon blast कर सकती है प्लस energy absorb कर सकती है जहां यहां पर वो rain fire को absorb करके और powerful हो गई या Thanos के infinity gauntlet से energy absorb कर लेती है और Thanos के head attack तक से उसे कुछ नहीं हुआ अब at last बात करते हैं goddess of death हैला की तो guys हैला एक asgardien है और Thor और Loki की बड़ी बहन है जो हजारों सालों से कैद में थी जिसकी पावस asgard सा है जो जितनी ज़्यादा super strength रखती है कि अपनी entry के साथ ही Thor के Mjolnir को mid year में रोक कर वापस जाने तक नहीं देती या उसे crush कर देती है एक piece of cake की तरह या उसने Thor की strength तक को या battle skills को beat किया है bifrost fight में या throne room के battle तक में या उसके durability जो regenerative healing factor के साथ combined होकर उसके body को most durable बनाता है यहां वा lightning के history के सबसे खतना Thor के lightning strike से बच गई या asgard के इस warrior के step करने पर भी तुरंधी इस से heal हो गई जो कि काफी unique है या उसका Thor के गंगनीर से penetrate करने पर भी यहां उसकी body तभी heal होती दिखी जो कि possible होता है asgard से क्योंकि उसकी powers asgard में होते हुए बस बढ़ती ही जाती है वैसे ही वो fly तो नहीं करती हुए दिखी मगर उसके reflexes, agility या उसके body movements काफी quick है जो उसके combat skills या fighting abilities को एक बहुती बड़ा advantage देता है जहां हेला, artillerys या fire attacks को dodge करते हुए यहां काफी speed से asgard की army को अकेली ही संभाल चुकी थी या यह कहना गलत नहीं होगा कि वो यहां लाशे बिज़ा देती है और atlas भी वो थोर और वैलकारी जैसे warriors को overpower तक करती है और उसने ओड़ीन के साथ मिलकर एक की बाद एक रियामस में कबजा जमाया था जहां वो खुद ओड़ीन की weapon थी वैल हेला का weapon कुछ और नहीं बलकि नेक्रोस्वर्स है जो इतना powerful था कि इसने पूरी वैलकारी को खतम करने जैसे फीड्स हासिल किये है या एसगार्ट के warriors के साथ भी या इन आर्टिलरी को destroy करने से लेकर नेक्रोस्वर्स थोर की आँखे फोर चुकी है और फैनराल और वाल स्टैक को मौत के घाट उतार चुकी है या होगुन का भी कुछ ऐसा हालत कर देती है या हेला weapons भी create कर चुकी है जैसे यहाँ एक blood X इसकर्च के लिए और तो और इसकर्च के आर्मर को चीरते हुए अपने नेक्रो सोर्स से उसे मार डालती है वहीं डिफैंस करने के लिए जैसे थार के आटक्स को रोकने को वह उसके लिए अपने नेक्रो सोर्स के जरिए defensive weapons भी create कर चुकी है यानि कि नेक्रो सोर्स को हेला किसी भी format transform करके उसे यूस कर पाती है जैसा वो चाहे तो गैस अब बात करते हैं रिजल्ट्स की कि या खिर डीजी ईयू का सूपरमैन या MCU की कैप्टन मावल या MCU की हेला के बीच कौन विनर होगा या कौन पावफुल है सूपरमैन एक immensely पावफुल करेक्टर है जिसकी पावफ की कोई लिमिट नही है लेकिन उसकी वीकनेस क्रिप्टोनाइट या लेड है जिसके आर पार वो देख नहीं सकता है और उसकी फाइटिंग स्किल्स उतनी स्ट्रॉंग नहीं है क्योंकि वो यहाँ अपने ही प्लेट के वॉर्योस के सामने इस मामले में स्ट्रगल करता है मगर हेला को कोई अपनी फाइटिंग एबिलिटी से ओवर पाउर तो दूर की ही बात है मगर उसके सामने कोई टिक तक नहीं पाता है जिस करण हेला बैटल स्किल्स के मामले में सुपर मैं के अगेंस्ट वीनर है और अगर ये फाइट एसगार्ड में हुई तो सुपर मैं के लिए हेला के सामने जीतना बस 10% का ही चांस रहेगा और हेला सुपर मैं के अगेंस्ट वीनर होगी क्योंकि एसगार्ड उसका पाउर सोस है प्लस उसकी हीलिंग फैक्टर और जबदस कॉमबेट स्किल्स के साथ नेक्रो सोर्स मेनिफेस्टिशन उसे वीनर बनाता है मगर एसगार्ड के बजाए ये फाइट कहीं भी हुई और किसी तरह सुपर मैं हेला को अपने हीट विजिन या लिमिटलेस स्ट्रेंट से उसके उपर कुछ भी हीट्स कर पाए तो हेला का वही खेल खतम हो जाएगा और हेला के चांसे सुपर मैं से जीतने के बस 10% होंगे यानि कि सुपर मैं हेला को बीट कर देगा अपने सॉनिक स्पीड, सुपर रिफ्लेक्स, सनलाइट और जबदस स्ट्रेंथ के मदद से वही कैप्टन मावल पर भी यही बात आती है कि वह हेला को एसगार्ड में बीट नहीं कर सकती है मगर अर्थ या स्पेस में कहीं और हो तो कैप्टन मावल हेला को बीट कर दे अपने बाइनरी मोड में आते ही क्योंकि बाइनरी मोट का मुकाबला थैनोस की शिप और खुद थैनोस भी नहीं कर पाया एक इटरनल और जबदस फाइटर होनी के बावजूद यहां तकि उसे पाउर स्टोन का यूज करना पड़ा मगर अगर सुपरमेन वसेस कैप्टन मावल हो और फाइट स्पेस में कहीं हो या अर्थ के बाहर हो तो कैप्टन मावल इजिली विन कर जाए क्योंकि सुपरमेन अर्थ के बाहर जाते ही फिलाल डिसी एउ में वीक होते हुए नजर आया है मगर अगर ये fight आर्थ में होती है तो Captain Marvel के लिए भी Superman को beat करना काफी मुश्किल होगा क्योंकि Superman की weakness क्रिप्टोनाइट है और ये Captain Marvel के हाथो आसानी से आने वाला नहीं और सुपरमेन अपने reflexes के कारण या sonic speed के कारण Captain Marvel को beat कर दे मगर Captain Marvel भी Superman को beat कर सकती है अर्थ में भी क्योंकि Captain Marvel energy absorb कर सकती है जो उसका एक बहुती बड़ा advantage होगा मगर obviously guys Superman की invulnerability भी कोई कम नहीं जहां Captain Marvel बस binary mode में ही unaffected रहती है बड़े missiles या bullets से कह लीजिए लेकिन Superman अपने Clark Kent वाले form में भी उतना ही strong, durable और invulnerable है और उसके बड़े से बड़े घाव sunlight के करीब आते ही heal हो जाते है जिस कारण इस 3 in 1 सुपर comparison का winner तीनों ही है लेकिन डिपेंड करता है कि कौन सी possibility है और fight कहा होगी जैसे थोड़े पहले मैंने आपको बताया है मगर strength और speed जैसे मामलों में सुपर मैं पावफुल है वहीं हैला सबसे best fighter होगी और सबसे powerful fighting abilities रखने वाली fighter होगी और Captain Marvel speed और binary mode के कारण space के बाहर या earth में unstoppable होगी अपने binary mode के वज़ा से तो गैस यह थी DCU के सुपर मैं वसस MCU के हैला वसस MCU की Captain Marvel के बीच एक 3 in 1 सुपर कंपेजन वीडियो जिसे मैंने totally movies के form के basis में बनाया है तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को like और share करें साथिक comment करके बताए आपको क्या लगता है आपके हिसाब से कौन वीनर है और आपका फेबरेट कौन है इन तीनों में से और ऐसे ये awesome और interesting वीडियो देखने के लिए हमारी चैनल को subscribe करके बल आइकन को ज़रूर प्रेस करे और मेरे नई comics के चैनल Captain Hemant 360 को भी subscribe करे Marvel or DC-related comics contents देखने के लिए जिसके link description में है तो गैस मिलते हैं बहुत जल्द अगली वीडियो में दिस इस और Captain signing off टेक केर बाई बाई